नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे तेज न्यूज खबर यूपी के मउजन पत से है जानगर के सारदा नरायन अस्पताल इस्तित ब्लड बैंक में रोटरी क्लब के नए सत्र के सुभारम पर रगदान शिविर का आयोजन किया गया इस रगदान शिविर का सियम्मो डॉक्टर सतीज चन सिंग ने फीता काट कर शुभारम किया इस मौके पर रोटरी क्लब के अध्यच डॉक्टर एचन सिंग, सचीव, प्रदीव सिंग, वरिष्ट संस्थापक सदस्य डॉक्टर एशन खत्री ने सियम्मो डॉक्टर सतीश्चन सिंग का सम्मान भी किया आपको बता दें रोटरी क्लब के द्वारा रगदान शिविर के आयोजन में काफी संख्या में विभिन वर्क के लोगों ने बढ़ चड़ कर हिसा लिया और अपने द्वारा रगदान कर महादान के भागी बने आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से लोगों का जो एक विश्वास बना रगदान शिविर में और आपको बता दें इस रगदान शिविर में 48 लोगों ने रगदान किया वहीं सारदानार ब्लड बैंक में पांच लोगों ने अपना सहमती पत्र भी भरा कि आगे भविश में कभी भी जरुरत हो तो हमें बुलाएं हम रगदान करेंगे इस औसर पर कलब के वरिष्ट सदस से मौजूद रहे और आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस प्रकार से रगदान करने वालों को प्रमान पत्र भी दिया गया इस औसर पर रोटरी कलब के अध्याच डॉक्टर एचन सिंग और सचीव प्रदीप सिंग ने क्या कहा आई आपको सुनाते हैं आपको सिंगे माद करने भी पर रोटर से वालों कमा इसे कर दोरों करने का हैं इस वह प्रदीप चैनाविए तो प्रमान करने रहे हैं कि प्रद्र सुनाते हैं तो किसी बना राइट नहीं और बुटरी कलब मौक की ओर से आज साधानार हास्पिटल के साधानार ब्लड बैंक में आज तकरीवन 48 लोगों ने रखदाम किया है जबकि 5 लोगों ने अपनी सामक पत्र फारम भरा है क्योंकि साधानार ब्लड बैंक में संत्रिप्थ हो गया थ इस वज़े से 5 लोगों ने अपना सामत फारम भरा ताकि वह किसी भी आपातकार की समय उनको बुला जा सके और वहां पर आकर रखदान करें रोट्री क्लब की तरफ से तमाम समाजी सरोकारों से जुड़े कारें को किया जाता है और रोट्री क्लब का सची होने के नाते आगामी दिनों में जित्रा भी बन सकता है आपता के दोर से बुज़रने रहे हैं हम लोग उसमें समाज सिवा करने के लिए रोट्री क्लब की सं चांद लगाते हैं प्यार भरी भेट और उपहारों के रूप में तोहारों की रोनक बढ़ाते हैं आपके सभी अन्मोल रिष्टों को हम प्यार से सजाते हैं स्वन अलंकार की कला समेटे हम है शिवाज्वेलर्स घास बाजार माउ झाल